दोस्तों, अगर वीडियो गेम्स की बात की जाए तो आजकल हर बंदा ही कोई ना कोई गेम जरूर खेलता है। वैसे तो आप सबने बहुत सी वीडियो गेम्स देखी होंगी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये फेमस गेम्स शुरू शुरू में किस तरह होती थीं? वेल, आज की इस वीडियो में मैं आपको वीडियो गेम्स की अमेजिंग एवोल्यूशंस के बारे में बताने जा रहा हूं। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। रेसिंग गेम्स। दोस्तों, रेसिंग गेम्स का आगाज उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ था। ये एक आर्केड गेम थी जिसे कंप्यूटर या कंसोल पर खेला जाता था। इसे दुनिया की फर्स्ट स्टीयरिंग व्हील गेम भी कहा जाता है। इसके बाद 1976 में इसका सेकंड वर्जन रिलीज हुआ जिसका नाम नाइट ड्राइव था। इस गेम में पहली दफा थ्री डी रेसिंग इंट्रोड्यूस करवाई गई। वैसे तो ये गेम काफी इंटरेस्टिंग थी, लेकिन इसके ग्राफिक्स बहुत ही बलरी और वीडियो की क्वालिटी बहुत कम पिक्सल में होती थी। फिर 1982 में इसका पोल पोजीशन वर्जन रिलीज हुआ जिसमें ग्राफिक्स को काफी इंप्रूव किया गया। इसके बाद 1986 में इसका कार्टूनिश वर्जन रिलीज हुआ जो बहुत फेमस था। इसमें ना सिर्फ ग्राफिक्स अच्छे किए गए बल्कि रेसर के कैबिनेट को भी थ्री स्क्रीन किया गया। फिर 1987 में इस गेम के अंदर ह्यूज चेंजेस किए गए। इसका रोड ब्लास्टर वर्जन रिलीज हुआ जिसमें ड्राइवर ना सिर्फ गेम में फ्रीली घूम फिर सकता था बल्कि इसे वेपन्स भी दी गई थी ताकि वो राइवल को आसानी से कैच कर सके। वेल, इसी तरह इसके डिफरेंट वर्जन आते रहे, लेकिन 1997 में फिर से इसमें बिग चेंज किया गया और इसे प्ले स्टेशन पर कन्वर्ट कर दिया गया। इसके बाद 2005 में ये गेम ऑनलाइन हो गई थी। अब ये कार गेम्स इतनी फेमस हो चुकी हैं कि इन्हें मोबाइल से लेकर दुनिया की हर डिवाइस पर खेला ही जाता है, लेकिन आप रियल में भी इसका एक्सपीरियंस ले सकते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आप प्लेयर को बाकायदा व्हीकल पर बिठाकर वर्चुअल रियलिटी ग्लासेस पहनाई जाती हैं, जैसे वो ये गेम रियल में खेल रहा हो।
ஒரு நல்ல gaming சேனல் செட்டப் பண்ணுறதுக்கு ஒரு டிரைவிங் வீல் வாங்கலாம் நானும் என் ஃப்ரெண்டும் யோசிச்சுட்டே இருந்தோம்.
ये रियली इनक्रेडिबल है। सुपर मारियो। दोस्तों, ये गेम 1985 में बनाई गई थी और ये आज भी इतनी ही फेमस है जितनी उस वक्त थी। इस गेम में मारियो हीरो होता है जो एक प्रिंसेस को बचाने के लिए बहुत से किंगडम्स को क्रॉस करता है और रास्ते में आने वाले क्रीचर से लड़ता है। जब 1985 में ये गेम बनाई गई थी तो उस वक्त इस गेम के ग्राफिक्स बहुत ही बोरिंग थे। इसे कंप्यूटर पर खेला जाता था और ये काफी स्लो होती थी। फिर 1988 में इस गेम का नेक्स्ट वर्जन रिलीज हुआ जो ज्यादा डिफरेंट नहीं था। उसमें सिर्फ सुपर मारियो का ड्रेस ही चेंज किया गया था। एनीवे 2009 तक ये गेम 2D version में चलती रही, लेकिन 2011 में सुपर मारियो के अंदर एक ह्यूज रेवोल्यूशन पैदा हुआ और इसे 2D से 3D में कन्वर्ट कर दिया गया। इस गेम का नाम सुपर मारियो 3D land था और ये गेम तब तक मोबाइल में भी आ चुकी थी। इसके बाद 2017 में इस गेम का सुपर मारियो ओडेसी वर्जन रिलीज हुआ जिसमें गेम को जॉयस्टिक्स के साथ प्ले करने का ऑप्शन दिया गया। प्लस इसके ग्राफिक्स भी काफी ज्यादा अपग्रेड किए गए ताकि यूजर को गेम खेलने में मजा आए। इस तरह जैसे जैसे टाइम गुजरता गया इस गेम के अपग्रेडेड वर्जन रिलीज होते गए। रिसेंटली 2023 में इसका लेटेस्ट वर्जन रिलीज हुआ है जिसका नाम सुपर मारियो आरपीजी है। ये गेम ना सिर्फ इंटरेस्टिंग और इंटरटेनमेंट से भरी पड़ी है, बल्कि इसके ग्राफिक्स भी 16 बिट्स पर मुश्तमिल हैं। एनीवे उन्नीस सौ नब्बे के बच्चों के लिए तो ये गेम किसी जादू से कम नहीं होती थी। GTA Vice City। दोस्तों आप में से बहुत से लोगों ने ये गेम जरूर खेली होगी। ये दुनिया की मोस्ट पॉपुलर गेम्स में से एक है। इसे पहली दफा 1986 में लॉन्च किया गया था। ये एक एक्शन गेम थी जिसके अंदर प्लेयर को मिशंस कंप्लीट करने होते थे। जब ये गेम लॉन्च हुई थी तो इसके पिक्सल्स बहुत ही लो क्वालिटी के होते थे, लेकिन फिर भी ये बहुत ज्यादा फेमस हुई थी। इसके बाद 1999 में इसका न्यू वर्जन रिलीज हुआ जिसका नाम ग्रैंड थेफ्ट ऑटो 2 था। ये वर्जन पीसी और PS1 के लिए बनाया गया था, लेकिन इसका नेक्स्ट वर्जन जो 2001 में आया था इसने इस गेम को एक अलग ही लेवल पर पहुंचा दिया था। इसका नाम GTA 3 था। ये एक 3D version था जिसमें प्लेयर सिटी के अंदर फ्रीली घूम फिर सकता था और इसकी वेपन्स को भी अपग्रेड किया गया। फिर 2002 के वर्जन में इसके अंदर हेलीकॉप्टर्स, बाइक्स और दूसरी व्हीकल्स भी ऐड की गई। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता ये गेम रियल वर्ल्ड की तरफ आती गई और इसके ग्राफिक्स को मजीद अपग्रेड किया गया। अब GTA game इतनी रियलिस्टिक बन चुकी है कि इसे खेलने वाले को ऐसा लगता है जैसे वो सिटी के अंदर मौजूद है और खुद ये सब कुछ कर रहा है। वेल, जिस तरीके से गेम्स के अंदर डेवलपमेंट्स हो रही हैं, इन्हें देखकर तो ऐसा लगता है जैसे फ्यूचर में लोग गेम के अंदर ही चले जाया करेंगे। नीड फॉर स्पीड। दोस्तों जो लोग 1990 में पैदा हुए थे वो इस गेम को अच्छी तरह जानते होंगे। नीड फॉर स्पीड एक कार गेम है जिसमें पुलिस चेसिंग और कार रेसिंग जैसी अमेजिंग चीजें शामिल होती हैं। ये गेम 1994 में रिलीज हुई थी और जब ये रिलीज हुई थी तो उस वक्त ये दुनिया की पहली गेम थी जिसे वेबसाइट से डाउनलोड करके खेला जा सकता था। सन 2002 में इसका दूसरा वर्जन रिलीज हुआ था जिसका नाम नीड फॉर स्पीड हॉट परस्यूट था। उस वक्त इसे आर्केड गेम में चेंज किया गया था और इसी तरह ये दुनिया की सबसे पहली आर्केड रेसिंग गेम बन गई थी। 2003 में नीड फॉर स्पीड का अंडरग्राउंड वर्जन रिलीज हुआ जिसमें दो नए game modes drag and drift introduce करवाए गए और साथ ही इसे ओपन वर्ल्ड गेम में चेंज कर दिया गया ताकि यूजर आजादी से गेम के अंदर घूम फिर सके। इस वर्जन में 60 नई गाड़ियां भी ऐड की गईं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि 2011 में आने वाले वर्जन में इस गेम को एक बिल्कुल रियलिस्टिक शक्ल दे दी गई। इसमें प्लेयर अपनी कार से बाहर निकलकर इजीली इधर उधर भी जा सकता था। इसके बाद 2015 में इस गेम के ग्राफिक्स को मजीद बेहतर बनाकर एक नया वर्जन लॉन्च किया गया जिसका नाम नीड फॉर स्पीड राइवल्स था और इस गेम का लेटेस्ट वर्जन दिसंबर 2022 में रिलीज किया गया है जिसका नाम नीड फॉर स्पीड अनबाउंड है। इसमें यूजर को बहुत सी अपॉर्चुनिटीज दी जाती हैं ताकि वो रेस में इजीली विन हो सके। इवन इसमें जो न्यू ग्राफिक्स ऐड किए गए हैं इनकी वजह से तो गेम की पूरी लुक ही चेंज हो गई है। वेल, आप सब में से किस किस ने ये गेम खेली है कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा।
माइनक्राफ्ट। दोस्तों माइनक्राफ्ट एक ऐसी गेम है जो एक दहाई से भी ज़्यादा अरसे से दुनिया को एंटरटेन कर रही है। इसे खेलकर ऐसा लगता है जैसे ये हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन चुकी है। वेल ये गेम 2009 में रिलीज हुई थी। जब ये गेम रिलीज हुई थी तो इसके ग्राफिक्स इतने अच्छे नहीं होते थे और गेम में ऑप्शंस भी बहुत ही कम होते थे। लेकिन फिर इसका अपग्रेड वर्जन 2012 में रिलीज हुआ, जिसमें इस गेम के अंदर ज़ॉम्बीज, विचेस, बैट्स और इस जैसी डरावनी चीजें ऐड करके गेम को मजीद अट्रैक्टिव बनाने की कोशिश की गई। फिर 2017 में माइनक्राफ्ट को थोड़ा और कलरफुल बनाया गया। इसके लिए बहुत से कलरफुल ब्लॉक्स ऐड किए गए और प्लेयर के आसपास के एनवायरनमेंट को भी चेंज किया गया। 2018 में तो ना सिर्फ माइनक्राफ्ट के ग्राफिक्स को अपग्रेड किया गया बल्कि इसका part of the sea introduce करवाया गया, जिसमें ये गेम अंडर वाटर भी खेली जा सकती थी। इवन अभी रिसेंटली 2023 में भी माइनक्राफ्ट का नया वर्जन रिलीज हुआ है, जिसमें ट्रेजर ढूंढने के लिए नए इंस्ट्रूमेंट्स ऐड किए गए हैं और इसके अंदर प्लेंटी ऑफ अपॉर्चुनिटीज भी मौजूद हैं। बहरहाल जो भी हो, इस गेम के डेवलपर्स ने इतने सालों में इसे बहुत ही बेहतर तरीके से मैनेज किया है और ये आज भी इतनी ही फेमस है जितनी शुरू में हुआ करती थी। Call of duty. दोस्तों अगर इस गेम की बात की जाए तो दुनिया में शायद ही कोई ऐसा टीनेजर होगा जिसने कॉल ऑफ ड्यूटी गेम ना खेली हो। ये गेम 2003 में रिलीज हुई थी और कुछ ही अरसे में इसे इतना फेम मिला कि ये दुनिया की सबसे ज्यादा खेली जाने वाली गेम्स में से एक बन गई। आज इंटरनेट पर इसके 100 मिलियन से भी ज्यादा यूजर्स हैं। कॉल ऑफ ड्यूटी का दूसरा वर्जन कॉल ऑफ ड्यूटी 2 2005 में रिलीज हुआ था, जो कि विंडोज के लिए बनाया गया था। फिर 2006 में एक्सबॉक्स 360 आया और इसके बाद मोबाइल और दूसरे कंसोल्स के वर्जन रिलीज किए गए थे। इसी तरह कॉल ऑफ ड्यूटी 3 वर्जन आया जो सिर्फ पीसी के लिए डेवलप किया गया था। लेकिन इस गेम का सबसे amazing upgrade Call of Duty Finest Hour था। ये version game cube, play station 2 और एक्सबॉक्स तीनों के लिए बनाया गया था। इसमें नए मिशंस ऐड किए गए और ग्राफिक्स को भी रियलिस्टिक बनाया गया। ये एक ऐसी गेम है जिसकी हर साल ही न्यू वर्जन रिलीज होते थे और गेम को इंटरेस्टिंग बनाया जाता था। 2016 में इसका version Call of Duty Infinite Warfare release हुआ, जिसमें गेम ऑफ थ्रोन के एक्टर किट हैरिंगटन का कैरेक्टर भी ऐड किया गया। इसे एज ए विलन दिखाया गया जो दुनिया को तबाह करना चाहता है और प्लेयर को इससे लड़ना होता है। इसी तरह कॉल ऑफ ड्यूटी वारफेयर 2 और अब रिसेंटली 2023 में मॉडर्न वारफेयर 3 वर्जन रिलीज हुआ था। इसके ग्राफिक्स इतने हाई क्वालिटी के बनाए गए हैं कि यूजर को एक रियल प्ले वाली फीलिंग आती है। लेकिन मजे की बात यह है कि इस गेम को बनने हुए 20 साल गुजर चुके हैं और ये आज भी इतनी ही फेमस है जितनी 20 साल पहले थी, क्योंकि इसके डेवलपर्स ने इस गेम को अपग्रेड करने में कोई कसर नहीं छोड़ी।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी Haider TV पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।